जब से नितिन गडकरी को संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति से बाहर किया गया है, तभी से नितिन गडकरी को लेकर कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। कहीं यह कहा जा रहा है कि नितिन गडकरी और मोदी के बीच ठीक से बनाव नहीं हो रहा है, तो कहीं यह कहा जा रहा है कि नितिन गडकरी के बयान आरएसएस को पसंद नहीं आ रहा है। इसको लेकर आरएसएस ने कई बार नितिन गडकरी को चेताया भी है, लेकिन नितिन गडकरी पर इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ा है, जिसकी वजह से नितिन गडकरी के साथ इस तरह का व्यवहार हो रहा है। और अगर गडकरी इस बात को नहीं मानते हैं तो गडकरी को इससे और भी बड़ा कीमत चुकाना पड़ सकता है। कल से एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें नितिन गडकरी कह रहे हैं कि अगर आपको संभव हो तो मेरे पीछे रहो और नहीं है तो कोई बात नहीं, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है, मेरा मंत्री पद रहे या ना रहे हमको कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम कोई राजनीतिक पेशावर नहीं है। हालांकि इस वायरल वीडियो को लेकर नितिन गडकरी की तरफ से भी सफाई दे दिया गया है। क्या है यह पूरे मामले की सच्चाई, इन्हीं सब मुद्दे पर करेंगे आज विस्तार से बात। लेकिन उससे पहले मेरा परिचय, नमस्कार, मेरा नाम घनश्याम सिंह है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।
यदि आप लोग अंग्रेजी दवा से खा खा करके परेशान हो चुके हैं, ब्लड शुगर कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, तो हमारे सुरम प्राकृतिक निरोग धाम में आइए और 10 दिन का ट्रीटमेंट लीजिए और अंग्रेजी दवाओं से मुक्ति पाइए।
इस वीडियो में सबसे पहले बात करते हैं कल से नितिन गडकरी का जो एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वह ग्रीन कलर के कुर्ता पहने नजर आ रहे हैं और नितिन गडकरी कह रहे हैं कि अगर आपको संभव है तो मेरे पीछे चलो और अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मेरी मंत्री पद रहे या चली जाए, मैं कोई राजनीतिक पेशेवर नहीं हूँ। वीडियो को सोशल मीडिया पर खूब वायरल किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि BJP में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। नितिन गडकरी BJP से नाराज चल रहे हैं। पार्टी की तरफ से नितिन गडकरी का मंत्री पद भी छीना जा सकता है। इस वीडियो को लेकर नितिन गडकरी ने खुद पूरी वीडियो का लिंक को Twitter पर शेयर करते हुए इसकी सच्चाई बताई है। नितिन गडकरी ने Twitter पर अपनी वीडियो का लिंक शेयर करते हुए लिखा है कि आज एक बार फिर मेन स्ट्रीम मीडिया और डिजिटल मीडिया के कुछ वर्गों द्वारा मेरे बयान गढ़कर अपनी राजनीतिक फायदा लेने के लिए मेरे खिलाफ नापाक अभियान जारी रखने का प्रयास किया जा रहा है। हालांकि मैं फ्रीज एलिमेंट के इस तरह के दुर्भावपूर्ण एजेंडे से कभी परेशान नहीं हुआ हूं, लेकिन फिर भी सभी संबंधितों को चेतावनी देता हूं कि मैं अपनी सरकार, पार्टी और हमारे लाखों मेहनती कार्यकर्ताओं के व्यापक हित में उन्हें कानून के दायरे में ले जाने से नहीं हिचकूंगा। आपको बता दें कि जिस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पर इतना माहौल बनाया जा रहा है, वह पूरा वीडियो कुछ दिन पहले का है, जब नितिन गडकरी ज्ञानेश्वर एम मुले द्वारा लिखी गई किताब नौकरशाही के रंग की लॉन्चिंग में गए थे और इस दौरान उन्होंने वहां पर मौजूद लोगों को संबोधित करते हुए किसी बात का जिक्र करते हुए कह रहे हैं कि जब मैं महाराष्ट्र में पीडब्ल्यूडी मंत्री था तो वहां पर 450 गांव में सड़क बनवाने थे और इससे बीच में फॉरेस्ट विभाग का कानून बीच में आड़े आ रहा था, इसलिए मैंने उन अधिकारियों से यह कहा कि यह काम करो जिसकी पूरी जिम्मेदारी व्यक्तिगत तौर पर मेरी है और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मंत्री पद रहे या नहीं रहे। मैं कोई पेशेवर राजनीतिक नहीं हूं। इसके अलावा इसी वीडियो के कुछ हिस्से को काटकर सोशल मीडिया पर यह भी पोस्ट किया जा रहा है और लिखा जा रहा है कि नितिन गडकरी देश के लोगों को कानून तोड़ना सिखा रहे हैं। लेकिन नितिन गडकरी ने इस वीडियो में पूरा वाक्य क्या कहा था वह भी हम आपको बता रहे हैं। नितिन गडकरी ने अपने संबोधन में यह कहा था कि गांधी जी अक्सर कहते थे कि कानून का पालन तो होना चाहिए, लेकिन आपका कोई भी फैसला गरीब, शोषित, दलित, सामाजिक, आर्थिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ व्यक्ति को न्याय दिलाता है तो कानून को तोड़ना पड़े तो तोड़ देना चाहिए, क्योंकि इसमें हित है। लेकिन ध्यान रहे, अपनी निजी स्वार्थ के लिए कानून तोड़ना गलत है। नितिन गडकरी हमेशा से ही इसी तरीके से बेबाक अंदाज में बोलते आए हैं, हमेशा डंके की चोट पर बात करते हैं। राजनीतिक में रहने के बावजूद भी हमेशा बेधड़क होकर अपनी बात रखने के लिए जाने जाते हैं। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी को संसदीय बोर्ड और केंद्रीय चुनाव समिति से बाहर कर दिए जाने पर अंग्रेजी अखबार द टाइम्स ऑफ इंडिया ने अपने मजबूत सोर्स के हवाले से लिखा कि नितिन गडकरी को पार्टी के संसदीय बोर्ड से हटाने का फैसला निश्चित रूप से आरएसएस की सहमति से लिया गया होगा, क्योंकि नितिन गडकरी आरएसएस से काफी नजदीक हैं, इसलिए बिना आरएसएस से पूछे नितिन गडकरी को इस तरीके से साइडलाइन नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा यह भी लिखा गया है कि आरएसएस को नितिन गडकरी के बयान ठीक नहीं लग रहे थे, जिसको लेकर आरएसएस के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से नितिन गडकरी को कई बार समझाया भी गया कि आप इस तरह का बयान ना दें, आपके बयानों से विपक्षी पार्टी को फायदा मिल रहा है, आप अपनी बयानों से निजी सुर्खियां तो बटोरते हैं, लेकिन इससे पार्टी और संघ को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। लेकिन नितिन गडकरी पर इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ा, जिसकी वजह से नितिन गडकरी को पार्टी में साइडलाइन किया गया है। अब आप इस पूरे मामले पर क्या सोचते हैं, आपके क्या विचार हैं, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए और वीडियो को शेयर कीजिए। अगर आप हमारा यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कीजिए, अगर Youtube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।